आज हम चैप्टर 10 स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नेम है बालेट आफ बिर्मिंगम यह एक छोटी सी शॉट पोएम है सबसे पहले तो आपको इसका अबाउट जो सेक्शन दिया हुआ है उपर ब्रैकेट में वो पढ़ना बहुत जरूरी है क्योंकि आप अगर वो नहीं पढ़ेंगे तो आपको इस पोएम क्लियरली समझ में नहीं आएगी सबसे पहले हम वो पढ़ लेते इस पोएम इस अबाउट दा 1963 बॉंबिंग ऑप दा 17th स्ट्रीट यानि कि यह जो पोएम है यह 1963 की एक इवेंट के बारे में एक रियल इंसिदेंट के बारे में है 17th स्ट्रीट बैप्टिस चर्च इन बर्मिंगम बर्मिंगम एक जगह का नाम है जो कि अमेरिका में है वहां पर एक बॉंब ब्लास्ट हुआ था कोई वार्फ हुई थी बॉंब ब्लास्ट हुआ था उसके बारे में यह पोएम है दा पोएम कंवेज था मैसेज पोएम हमें यह मैसेज देती है तो ब्लेस इस असेफ हैवन अगांस रिशिल प्रिजिडिश इस्पेश्ट इस्पेश्टी वैं दा गॉर्मेंट दस नॉट अफर एक्क्वल प्रोटेक्शन यानि कि कोई भी जगह सेफ नहीं है और तब और और विख चानिरी की वह एक एक्वल प्रोटेक्शन हमें न दिए पाए रेसेज्म मतलब बिटा रंग के आधार पर लोगों में भेधभाव करना है यानि कि कलर के हिसाब से कोई काला है कोई गोरा है अमेरिका में जानते कि उजली लोग जो गोरे लोग होते हैं वो होते है ब्रहे हैं। वहांपर ऐसा नहीं है।र फिकласт दबा है वई सधिरम रेजिपली संदोसे इसे या मैं सब्सक्राइप से हैं। एक छोटी बच्ची है जो अपनी मा से कह रही है कि डिया मदर क्या आज में किसी गार्डन में खेलने की बजाए डाउन टाउन में जाओं यानि कि शहर के कस्बे के एक जगह में जाओं और वहाँ पर मैं एक मार्ज करो मार्ज जैसे बिटा आप लोगा ने देखा होगा जो स मार्च आजादी के लिए हूँ फ्रीडम के लिए हूँ नो बेबी नो यू में नॉट गो फोर दोग्स आर फेर्स एंड वाइड एंड क्लब्स एंड होसे गंस जैल्स आर नो गुट फोर अडिल चाहे तो उसकी जो मा है वह कहती है कि नहीं बेटा तो बाहर नहीं जा सकते क्यों कि बाहर जो डॉक्स हैं जो वाइल ऐनिमल्स हैं वो सब बहुत खतरनाक हैं and clubs and horses और बड़े-बड़े pipes हैं जिनसे पानी बह रहा है तो एक बॉन का जो शीन होता है वो अपनी बेटी को समझाने की कोशिश कर रही है और इससे अब कह रहे है कि यह सब एक बच्चे के और Birmingham की गलिओं में मार्च करेंगे to make our country free हमारे country को free करने के लिए No baby, No you may not go For I fear those guns will fire But you may go to church and street and sing in the children's court तो उसकी मा कहते है नहीं बिटा मैं तुम्हें नहीं जाने दूगी क्योंकि मुझे डर है कि कहीं वो guns तुम पर fire ना कर दे इसके बजाए तुम्हें जाना चाहिए चर्च में और तुम्हें उन सब बच्चों के लिए प्रे करना चाहिए She has combed and brushed her night dark hair यानि कि फिर उसकी जो मा है वो अपनी बच्ची के night dark color की जो hair होते हैं उनको comb करती है उसके बालों को सवारती है and baths rose petal sweats और रोस के जो पंखुडियां होती है उसको नहलाती है and drawn white gloves उसको white color के gloves पहनाती है on a small brown hand उसके brown hands पर and white shoes on her feet और उसके पैरल में white color के shoes पहनाती है The mother smiled to know that her child was in the sacred place आपके जो मां है वो smile करती है यह सोचकर कि उसकी जो बेटी है उसका जो बच्चा है वो एक sacred place पर जा रहा है पवित्री स्थान पर जा रहा है but that smile was the last smile लेकिन उसके मां के वो जो smile होती है वो last smile होती है तो कम अपॉन हर फेस जो इसके फेस पर आती है अब लास्ट इस्माइल क्यों होती है यह में लास्ट इस्टा एंजामें पढ़ता चलेगा लेकिन जब वो एक्स्प्लोजन की आवाद सुनती है हर आइस ग्रीव वैट इसके जो आखें होती वो भीग जाती है वो डर जाती है शी रेस थ्रो दा स्ट्रीट आव बामिंगम वो बामिंगम की गलियों में दौड लगाता जाती है अपने बच्चे को बुलाती है और फिर उन सब टुकड़ों मैसे जो वहाँ पर सामयर पढ़ा होता है उनमें से वो एक शू उठाती है और कहती है यो तो वही शू है जो मेरे बच्चे ने पहना हुआ था मेरी बच्ची ने पहना हुआ था बर बेबी वेर आर यू लेकिन बेटी तुम कहा हो इसमें एक आरोनिकली स्टेटमेंट है कि जब वो बविंगम की गलियों में अपनी बच्चे को भूनने के लिए जाती है क्योंकि वो एक बॉंब की आवाज सुनती है और वहां उसकी बच्ची की जगह क्या मिलता है सिर् का शू यह एक पोयम की इसके जो पोईट है डूटली रैंडल होने लिखी है रेससम पर कई सारी पोयम यह पोयम थी इसके जो वर्ड मीनिंग और पर्स्टन आंसर हैं यह मैं आपको पीडियोप में सेंड करूंगी तो यह आप अपनी कॉपी में अच्छी हैंट राइटिं तिल देन बाइ बाइ थैंक यू